Hello everyone, welcome back to my channel. So video start होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ पर मैं इस umbrelladress को बनाने के लिए यूज़ कर रही हूँ दो मीटर फैब्रिक का। तो यहाँ मैंने लिया है दो मीटर कॉटन फैब्रिक, आप किसी भी फैब्रिक का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम High low dress बनाएंगे, तो जिसके लिए सबसे पहले कपड़े को हम एक बार फोल्ड करना है। एक बार फोल्ड करेंगे, इस तरह से हमें दो लेयर में कपड़ा मिलेगा, एक तरफ जिसका खुला हुआ है और एक तरफ बंद है। इसके बाद हमें एक कॉर्नर को पकड़ना है और इसको डायगनली फोल्ड कर लेना है। तो इस तरह से हमें एक ट्रायंगल को क्रिएट करना है। तो इस तरह फैब्रिक को सेट करते हुए परफेक्ट ट्रायंगल बनाना है। और यहाँ पर भी हमें एक तरफ कपड़ा खुला हुआ मिलेगा और एक साइड बंद मिलेगी और साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक भी हमारा थोड़ा बच जाएगा। अब यहाँ पर एक साइड से हम मार्किंग करेंगे। सबसे पहले यहाँ शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो शोल्डर का हमें आधा भाग लेना है। यहाँ पर मेरा पंद्रह इंच था तो मैं साढ़े सात इंच पर मार्क कर रही हूँ। इसके बाद आर्म होल यहाँ पर मैं सिक्स इंच ले रही हूँ। हम बस्ट की मार्किंग करेंगे तो बस्ट का हमें चौथाई भाग लेना होता है। तो यहाँ टोटल बस्ट थी मेरी थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स का हमें लेना है चौथाई भाग जो कि होगा नौ, और नौ में दो इंच हमें मार्जिन लेनी है, हमारा हो जाएगा ग्यारह इंच। इसके बाद वेस्ट की लंबाई मार्क करेंगे तो चौदह इंच मैंने कमर की लंबाई मार्क की है। इसके बाद कमर का चौड़ाई पे मार्किंग करेंगे, वो भी हमें चौथा इंच लेनी है। इसके बाद में तिरछी लाइन एक ड्रॉ कर देनी है हमें कमर तक। आर्म होल को भी हमें शेप देना है। ये हमारा बैक का आर्म होल हो गया और हाफ इंच अंदर की तरफ हमें फ्रंट आर्म होल को लेना है। अब नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक का जो फ्रंट नेक है वो साढ़े तीन इंच उसकी विड्थ ले रही हूँ और लंबाई पाँच इंच ले रही हूँ मैं। और यहाँ पर मैं हल्का सा बोट नेक बनाऊंगी तो इसमें अराउंड डेढ़ इंच तक की गहराई लेनी है। तो इस तरह मैं इसको राउंड शेप दे दूंगी। अब इसके बाद हम बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक की विड्थ भी साढ़े तीन इंच ही लेनी है और लंबाई मैं लूँगी चार इंच। तो चार इंच पे इस तरह मैं मार्क कर लूँगी और एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। इस तरह से बॉक्स बनाते हुए इसमें भी हमें राउंड शेप दे देना है। इसके बाद हम लंबाई की मार्किंग करेंगे तो लंबाई यहाँ पर जितनी मिल रही है, यहाँ पे मैं थर्टी टू इंच मिली है। तो इस तरह से कॉर्नर से रखते हुए हमें इंची टेप से गोलाई बना देनी है इस तरह से।
अब इसे साइड्स को भी हमें ज्वाइन कर देना होगा। कटिंग कर लूँगी। तो बैक वाला हिस्सा है, मैं उसे कट करना है क्योंकि बैक नेक का हमारा गला छोटा है। यहाँ पर हम कटिंग करेंगे तो हमारे दोनों पार्ट एक साथ ही कट हो जाएंगे। अगर हम बड़ा गला पहले कट कर देंगे तो हमारा बैक का गला भी बड़ा हो जाएगा, इसीलिए मैंने बैक साइड पहले कट किया है। फ्रंट नेक हम बाद में सेट कर लेंगे। दोनों पार्ट की कटिंग हो गई है। यहाँ मैं दोनों पार्ट्स को अलग कर लूँगी और जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको नेक को इस तरह से कट कर लूँगी और आर्म होल में भी अराउंड हाफ इंच अंदर की तरफ गहराई दे देनी है। इसके बाद जो फ्रंट वाला हिस्सा है हमें हाई लो रखना है, तो उसमें तीन इंच साइड से मार्किंग करते हुए इस तरह से हमें शेप देना है हल्का सा। तो जो हमने शेप दिया है उसको कट कर देना है। हम आगे का पार्ट थोड़ा सा ऊंचा रखेंगे, हमें हाई लो क्रिएट करना है, जिसके लिए हमें थ्री या फोर इंच तक इस तरह कटिंग कर लेनी होगी। इसके बाद जो बचा हुआ फैब्रिक है हमारे पास उसे फोल्ड करते हुए इस तरह से नेक के पास रखना है। इससे हम हमारे नेक के लिए पट्टी बनाएंगे। तो इस तरह से हमें नेक की शेप मार्क कर लेनी है। मार्क करने के बाद हमें यहाँ पर अराउंड दो इंच तक एक्स्ट्रा लेते हुए राउंड शेप दे देना है जैसा हमारे नेक था, और पट्टी को कट कर लेना है। अब इस पट्टी को हमें नेक पे अच्छे से सेट करना है। सेट करने के बाद इस पे एक पैर की सिलाई देते हुए अटैच कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको अटैच कर लिया है। अब इस पे हमें छोटे-छोटे कट्स देने हैं। तो हमें छोटे कट्स देने हैं, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इसके बाद हमें फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करते हुए किनारी पे एक सिलाई देनी होगी। तो इस तरह से अगर हम किनारी पे सिलाई देते हैं तो इस, हमें नेक बनाने में काफ़ी आसानी रहती है। जब हम इसको अंदर की साइड फोल्ड करके हैंड स्टिच करेंगे तो ये काफ़ी आसानी से बन जाएगा। तो इस तरह ऊपर सिलाई देने के बाद हमें इसे अंदर की तरफ डबल फोल्ड करते हुए नेक पे तुरपाई कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने इस पे इस तरह से तुरपाई कर ली है। इसी तरह जो हमारा बैक पार्ट है उसके नेक को भी हमें बना देना है इसी प्रोसेस से। तो यहाँ बैक नेक को भी मैंने बना लिया इसी तरह तुरपाई करते हुए।
इसके बाद यहाँ पर हमें शोल्डर को अटैच करना होगा। तो यहाँ पर शोल्डर पे हमें हल्की सी तिरछी सिलाई देते हुए अटैच कर लेना है। अब यहाँ पर हम स्लीव्स नहीं लगाएंगे तो हमारी साइड की बाजू बनाने के लिए हमें और ये पट्टी कट करनी होगी। तो इस तरह से जो फैब्रिक बचे हुए पीसेस हैं उनसे हम तिरछी पट्टियाँ कट कर लेंगे और पट्टी को इस तरह डबल फोल्ड करते हुए एक साइड से आर्म होल पे रखते हुए एक पैर की सिलाई देते हुए अटैच कर देना है। एक पैर की ही सिलाई देनी है हमें। इस तरह सिलाई देने के बाद हमें इसको इस तरह रखते हुए एक सिलाई देनी होगी जिससे हमारा फैब्रिक अच्छे से सेट हो जाए, जैसे कि हमने नेक पे दी थी। इसके बाद हमें इसे पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक पैर की सिलाई देनी है। तो हमें अच्छे से सेट करना है और इस पर एक पैर की सिलाई देते हुए अटैच कर देना है। सो दोनों बाजुओं में हमें इसी तरह से पट्टी को लगाना है। इसके बाद यहाँ पे मैंने ये लेस ली है तो मैं लेस को भी आर्म होल पे अटैच कर लूँगी। इसके बाद हम साइड्स को ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह से फैब्रिक को सेट करते हुए दोनों साइड को ज्वाइन कर लेना होगा। तो इस पर हमें इस तरह से एक सीधी सी सिलाई दे देनी है और जो बॉटम है उस पर भी पिको कर लेना है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ साइड को ज्वाइन कर लिया है और बॉटम को भी पिको कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितना ईजिली हमने ये क्यूट सी High low dress क्रिएट कर ली है ओनली One piece fabric से। सो, मेरा video अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Okay, bye bye.